दोस्तों gtl infra की बात करें तो स्टॉक में फिर से आज अपर सर्किट लग गया, बाजार खुलते ही स्टॉक थ्री रुपीज़ तक पहुंच चुका है। बहुत तेज़ी से दौड़ते हुए आप देख सकते हो कि इन्वेस्टमेंट को डबल कर दिया है, लेकिन क्या ये तेज़ी आगे भी जारी रहने वाली है या फिर एक बार इसमें से निकल जाना चाहिए? क्या जिस तरह से लगातार अपर सर्किट लग रहे कहीं ऐसे आने वाले इसमें फिर से लोअर सर्किट न लग जाए? तो पूरी संभावना को तलाशने की कोशिश करेंगे कि gtl infra में आखिर बड़ी तेज़ी के पीछे वजह क्या और क्या तेज़ी और आगे बढ़ने वाली है, समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा टेलीकॉम सेक्टर को लेकर दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। टेलीकॉम सेक्टर को लेकर ब्रोकरेज फर्म बुलिश भी है और साथ में सरकार ने स्पेक्ट्रम नीलामी के लिए जो फैसला लिया था वो बात कहाँ तक पहुँची उसको समझने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे कंपनी के अंदर क्या संभावना इस समय, क्या ये छोटे पेनी स्टॉक में दाव लगाना चाहिए, काफ़ी समय के बाद स्टॉक थ्री रुपी तक पहुँचा है, क्या इस बार ये कमाल करेगा? लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले कारोबार की बात करें तो इसमें साढ़े दस के आसपास का टाइम है। स्टॉक अपर सर्किट पर ही खुला 2.97 पर और इसमें बिल्कुल ट्रेडिंग नहीं हुई। आप देखो कि बाजार खुलते ही अपर सर्किट लगा, इसका मतलब यह है कि कुछ बड़े फंड हाउस है जो इसमें खुलते ही बड़ी खरीदारी करके सीधा अपर सर्किट लगवा रहे, यानी थोड़ा सा यहाँ पे चिंताजनक तो दिख रहा है। अब आपको ये पता ही होगा कि 2008 में स्टॉक हंड्रेड रुपीज़ के आसपास था, उसके बाद ये गिरावट का दौर शुरू हुआ। ये सिर्फ gtl अकेला नहीं, ऐसे बहुत सारे स्टॉक है, चाहे आप सुजलॉन एनर्जी को ले ले, रिलायंस पावर को ले, जेपी पावर ले, वो सारे के सारे स्टॉक कौड़ियों के भाव में आ गए। जो स्टॉक एक समय 300-400 के आसपास ट्रेड किया करते थे वो स्टॉक सारे के सारे एक दो रुपये के स्टॉक बन गए। और बिल्कुल gtl infra के साथ भी वही हुआ, इसमें लगातार गिरावट का दौर शुरू हुआ और 2020 में ये स्टॉक 20 पैसे के आसपास आ गया, बिल्कुल कौड़ियों के भाव में। और ये 20 पैसे का स्टॉक जब दौड़ने लगा तो आप देख सकते हो इस समय तीन रुपये तक पहुंच गया है। तो ये बहुत बड़ा मल्टीबैगर साबित हुआ निचले लेवल से ही तो कह सकते हैं। अब यहाँ पे पिछले एक साल में इसने 271% का बम्पर रिटर्न दिया है, 80 पैसे के आसपास स्टॉक था जो इस समय तीन रुपये तक पहुँच चुका है। पिछले छः महीनों में यहाँ पे 104% का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है, यानी एक रुपये पैंतीस पैसे के आसपास था। अगर हम बात करें पिछले एक महीने की तो इसने 91% का रिटर्न दिया है, डेढ़ रुपये के आसपास था। तो ये जो तेज़ी इसमें बनने लगी पिछले एक डेढ़ महीने में ही बनने लगी। इससे पहले स्टॉक काफ़ी समय तक एक जगह स्ट्रगल किया, काफ़ी समय डेढ़ रुपये के आसपास ही रहा, लेकिन अब इसमें दौड़ आनी शुरू हुई है और पिछले पाँच दिन में ही ट्वेंटी परसेंट की तेज़ी बनी है, लगातार अपर सर्किट लग रहे हैं। तो कुल मिला के देख सकते हो कि स्टॉक ने बहुत अच्छा रिटर्न तो दिया है। अब संभावना क्या है उसको समझेंगे, लेकिन उसके पहले जो सरकार की तरफ से स्पेक्ट्रम ऑक्शन के लिए जो बोलियां लगाई जा रही है उसको लेकर जो अपडेट है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देखो कि मंगलवार को पाँच राउंड की नीलामी हुई है, जिसमें करीब ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए की बोलियाँ लगी है। और यहाँ पे देख सकते हो केंद्र सरकार की तरफ से ninety six thousand two hundred thirty crore rupees की रिजर्व प्राइस पर ten thousand five hundred megahertz की स्पेक्ट्रम की नीलामी की जा रही है। और इस नीलामी में रिलायंस जियो, भारती एयरटेल और वोडाफोन आइडिया जैसी कंपनियां हिस्सा ले रही है। इसके जरिए कंपनियां तेज़ रफ्तार वाली फाइव जी सेवाओं को आगे बढ़ाने में और उनको योगदान मिलेगा। और अब तक पाँच राउंड की नीलामी हो चुकी है और जो छठा राउंड है आज बुधवार को होने वाला है। वैसे इस बार नीलामी में अधिक उत्साह तो देखने को नहीं मिल रहा है और बाजार के जानकारों ने ये पहले ही आशंका जताई थी कि इस बार सीमित बोली देखने को मिल सकती है। उनका कहना था कि कंपनियों की नज़र स्पेक्ट्रम रिन्यूएबल और चुनिंदा रेडियो वेव पर केंद्रित रहेगी, ऐसा देखने को मिल रहा है। स्पेक्ट्रम नीलामी के लिए रिलायंस जियो ने सबसे अधिक थ्री थाउजेंड करोड़ रुपीज़ की अग्रिम राशि जमा कराई है। इसके आधार पर कंपनी को यहाँ पे देखो कि अधिकतम बोली लगाने का मौका मिलेगा। वहीं भारती एयरटेल ने वन थाउजेंड फिफ्टी करोड़ रुपीज़ की बोली लगाई है, अग्रिम जमानत राशि राशि जमा कराई है और तीन सौ करोड़ की जो राशि है वो वोडाफोन आइडिया ने जमा कराई है। और अभी फ़िलहाल ये जो कितनी बोली आगे बढ़ेगी वो उसकी जानकारी अभी नहीं मिल पाई है। तो यहाँ पे टेलीकॉम एक्सपर्ट पराग कार का अनुमान है कि पहले दिन की नीलामी में one thousand eight hundred megahertz band को six thousand three hundred four point four crore rupees के मूल्य की बोलियाँ मिली है, जबकि नाइन हंड्रेड मेगावाट के लिए four thousand four hundred sixty five crore की बोली मिली है और two thousand one hundred megahertz के लिए थ्री हंड्रेड सिक्सटी करोड़ रुपीज़ की बोलियाँ मिली है। तो स्पेक्ट्रम नीलामी की प्रक्रिया 2010 में ऑनलाइन शुरू हुई थी, उसके बाद में दसवीं बार ये नीलामी हो रही है और ये दसवां मौका है। आखिरी बार अगस्त 2022 में स्पेक्ट्रम नीलामी हुई थी, जिसमें पहली बार फाइव जी सेवा के लिए स्पेक्ट्रम को नीलामी के लिए रखा गया था। और पिछली बार रिकॉर्ड 1.5 लाख करोड़ रुपीस की स्पेक्ट्रम नीलामी के माध्यम से बेचे गए थे और इसमें आधा हिस्सा अकेले रिलायंस जियो ने ही लिया था। अब आप देख सकते हो टेलीकॉम कंपनियों के सेलुलर ऑपरेटर एसोसिएशन का कहना है कि डीजीएसपी कोचर ने कहा है कि 5G नीलामी देश भर में 5G सेवाओं की तीव्र पेशकश की गति को और तेज़ी प्रदान करेगी और कनेक्टिविटी सुधार होगा। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो ब्रोकिंग फर्म है एम्बिट, वो बहुत ज़्यादा बुलिश है इस समय टेलीकॉम सेक्टर को लेकर और उनका कहना है कि ये जो आने वाले समय में देखिए 2030 तक के लिए सरकार की तरफ से जो इस सेक्टर को सपोर्ट दिया जा रहा है, यहाँ पे टैरिफ हाइक की जा सकती है, जिसका फ़ायदा टेलीकॉम कंपनियों को हो सकता है। और एम्बिट ने जो अंदाज़ा लगाया कि 20 परसेंट टैरिफ हाइक हो सकती है सितंबर 2024 तक और देख सकते हो कि ये आने वाले 2034 तक 12 प्रतिशत इसमें टैरिफ हाइक और हो सकता है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि इससे इनका रेवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई देगा टेलीकॉम कंपनियों को, चाहे टावर कंपनियां, उनका बिजनेस आने वाले इसमें और अच्छा प्रदर्शन करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो फिलहाल एनुअली ग्रोथ देखो तो थर्टीन परसेंट की वृद्धि दिखा रहा है आने वाले पाँच साल के लिए।
और यहाँ पे देख सकते हो कि आने वाले समय में टेलीकॉम कंपनीज के लिए और बेनिफिट होगा, जिसमें ब्रॉडबैंड सेवाओं से लेके डाटा सेंटर हो, क्लाउड कम्युनिकेशन सर्विस हो, ओटीटी हो, ऑफर कर रहे हैं। ये सारी की सारी जो सर्विस है ये आने वाले इसमें टेलीकॉम सेक्टर के लिए गेम चेंजर साबित होगा और टेलीकॉम सेक्टर को बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है। ऐसे में टेलीकॉम सेक्टर की कंपनियाँ हो जिसमें आप जो टेलीकॉम सेवाएं देने वाली कंपनी और टावर, टेलीकॉम टावर कंपनी, सबको बेनिफिट होगा। अब यहाँ पे अगर हम gtl infra की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो कि पिछली बार थोड़ा सा आप देखें तो रिजल्ट बेहतर तो हुआ था, लेकिन कंपनी अभी भी लॉस में। रेवेन्यू 331.09 करोड़ के आसपास मार्च 2024 में, जहाँ पे 12.38% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। नेट इनकम माइनस 214.72 करोड़ के आसपास रही, जहाँ पे 71.59% की ईयर ऑन बेसिस पे रिकवरी देखने को मिली। और net profit margin minus sixty four point eight five percent है, जहाँ पे sixty seven point five eight percent की ईयर ऑन बेसिस पे रिकवरी देखने को मिली। तो आप क्लियरली देख सकते हो कि लॉस तो है कंपनी को, लेकिन कुछ रिकवरी देखने को मिली है ईयर ऑन बेसिस पे, थोड़ा सा सुधार जरूर है। अब यहाँ पे हम इसके क्यूवेटी स्टॉक स्कोर को देखें तो यहाँ पे क्वालिटी, वैल्यूएशन और टेक्निकल स्कोर कितना बन रहा है, तो देख सकते हो कि यहाँ पे अगर हम इसकी क्वालिटी देखें तो 100 में से 39 पॉइंट निकल के आ रहे हैं। इसका मतलब मीडियम फाइनेंशियल स्ट्रेंथ है इसकी, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है लेकिन उतनी अच्छी भी नहीं कह सकते। वैसे 50% से नीचे तो इसको थोड़ा सा कमज़ोर ही कहेंगे। वैल्यूएशन इसकी बहुत ख़राब दिख रही है इस समय, 100 में से मात्र 17 पॉइंट है, इसका मतलब बहुत ज़्यादा महंगा लग रहा है शेयर इस समय इस वैल्यूएशन के हिसाब से। टेक्निकल लेवल के हिसाब से देखें तो बहुत ही ज़्यादा बुलिश दिख रहा है स्टॉक, 100 में से 76 पॉइंट निकल के आ रहे हैं, तो ये इसका पैमाना दिख रहा है इस समय क्यूवीटी का। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है, प्रमोटर की स्थिति यहाँ पे बहुत नाजुक है। 3.28% की ही होल्डिंग प्रमोटर की है और लगातार बनी हुई है जून से लेकर मार्च 2024 तक। इसका मतलब प्रमोटर की तो यहाँ पे कोई जगह है ही नहीं और जिम्मेदारी भी नहीं है, यानी इस स्टॉक के अंदर सबसे बड़ा रिस्क भी यही है। अब इसके अलावा एफ I, F I लगातार इस स्टॉक में से अपना निवेश निकाल रहे। जून 2023 में एफ आई की 3.13% की होल्डिंग थी जो लगातार गिरते हुए देखिए सितंबर में 2.05% की होल्डिंग रह गई, दिसंबर आते रही है 2.03% हुई और मार्च में 2.01% हो चुके हैं, यानी हर क्वार्टर में एफ आई यहाँ से निकल रहे। ये बहुत बड़ा एक रिस्क है इस स्टॉक के लिए कि एफ आई हर क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को ट्रिम कर रहे। अब बात करें डी आई की, तो जून में उनकी 45.46% की होल्डिंग थी जो सितंबर में गिर के 45.17% हो गई और देख सकते हो कि दिसंबर आते थे ये 44.42% हो गई, मार्च में 43.25% हो गई। इसका मतलब ये हुआ कि जो इंडिया के बड़े फंड हाउस है, डी आई है, वो भी लगातार हर क्वार्टर में इस स्टॉक से बाहर निकल रहे, उनकी होल्डिंग ट्रिम हो रही है, यानी एफ I D I दोनों ही इस स्टॉक से बाहर निकल रहे लगातार, और प्रमोटर ऑलरेडी पहले से है ही नहीं। अब जो सारा निवेश किसके पास जा रहा है, तो वो सारा जा रहा है जनरल पब्लिक के पास। जून में 47.40% की होल्डिंग थी जो सितंबर में बढ़ के 48.40% हो गई।
दिसंबर आते ये forty nine point one two percent हो गई और मार्च 2024 तक 50.52 परसेंट तक पहुंच चुकी है होल्डिंग। बहुत ज़बरदस्त होल्डिंग यहाँ पे इस समय आप देखें तो जनरल पब्लिक के पास है और ये हर क्वार्टर में होल्डिंग बढ़ रही है। ये बहुत बड़ी इसके लिए रिस्क है जनरल पब्लिक के लिए। एक तरह से इसमें लग रहा है कि ट्रैप बिछाया जा रहा है और इसीलिए बड़ा निवेश बिल्कुल करने से बचे। थोड़ा सा निवेश जरूर करें क्योंकि हो सकता है ऑपरेटर के साथ आपको भी बड़ा फायदा हो जाए कम समय में, लेकिन बिल्कुल बड़ा निवेश न करें। आपका जो भी इन्वेस्टमेंट है उसका पोर्टफोलियो का एक परसेंट से ज़्यादा का इसमें निवेश की संभावना नहीं दिख रही है मुझे, रिस्क की स्टॉक है तो उस हिसाब से ही निर्णय लेके इसमें निवेश करें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.